अस्सलाम वालेकुम जी, welcome to another lecture. Diabetes एक ऐसा मसला है जो पाकिस्तान में हर दसवें ग्यारहवें बंदे को प्रोबेबिलिटी निकलती है कि इनको डायबिटीज़ है। वो टाइप वन डायबिटीज़ हो सकती है या डिफरेंट किस्म की टाइप ऑफ डायबिटीज़ हो सकती है। अब इंडिया ने एक ऐसा डेटा बना के अपलोड किया हुआ है कैगल के ऊपर, उनका एक इंस्टीट्यूट है जिन्होंने अपलोड किया है कि हम उस डेटा को यूज़ करके प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कोई बंदा डायबिटीज़ का हामिल है या नहीं, कोई बंदी डायबिटीज़ की हामिल है या नहीं, and which are the parameters which are involve in this kind of diabetes. तो ऑब्वियसली जब ये ऐप बनाएंगे तो ये डायबिटीज़ को प्रिडिक्ट करेगी। You will add some parameters inside the app, तो वो प्रिडिक्ट करेगा कि आपको या फलां बंदे को डायबिटीज़ है या नहीं है। डायबिटीज़ शुगर को बोलते हैं, ये वो ज़्यादा मीठा होने वाली शुगर नहीं है, this is something different kind of sugar, और इसके लिए वैक्सीन लगाई जाती है इंसुलिन की। तो machine learning parameters doctors के लिए हम ऐसे डिज़ाइन कर रहे हैं कि डॉक्टर सिर्फ और सिर्फ डिफरेंट किस्म के टेस्ट करेंगे, फ़लाँ चीज़ कितनी मिकदार में, फ़लाँ चीज़ कितनी मिकदार में, at the end they can say कि आपको डायबिटीज़ है या नहीं है। तो इसके लिए डेटा हमारे पास मौजूद है, कहाँ से डेटा लिया और कैसे लिया है और कौन-कौन सा मॉडल ट्रेन किया है, इसको सभी को हम जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगला आपने अगल अगला आपने, ये तो मैं थो, थोतला हो गया, नहीं, अगर आपने इस लाइव स्ट्रीम को या जो रिकॉर्डिंग आप देख रहे हैं इस पे लिंक पे लाइक नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, प्लीज़ do it, इससे हमें सपोर्ट मिलती है इस तरीके से। चलें जी, कर दिया होगा आपने लाइक, सो let's begin. ये स्क्रीन आपके सामने नज़र आ रही है, मेरी आवाज़ भी आपको आ रही है। Now we are going to learn कि किस तरीके से डायबिटीज़ की ऐप बनाई जाती है। तो मैंने ऑलरेडी अपने जितना कोड है डायबिटीज़ प्रेडिक्शन ऐप का वो यहाँ पे मैंने रख दिया, ठीक है, डायबिटीज़ प्रेडिक्शन वाले फोल्डर के अंदर। और ये सिक्स नंबर की ऐप है जिसका डिस्क्रिप्शन के अंदर जब आप देखेंगे flask ट्यूटोरियल का गिटहब की रेपोजिटरी का लिंक, तो वहाँ पे ये आपको लिंक मिल जाएगा। There you can go and find this code afterwards, आज के लेक्चर के फ़ौरन बाद। तो ये पूरी गिटहब की रेपोजिटरी के ऊपर जब आप जाएंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि किस तरीके से ये डायबिटीज़ पूरी की पूरी आप देख सकते हैं। इसका आसान तरीकाकार क्या होता है, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे गूगल क्रोम से आपको ओपन करता हूँ कि आ जाओ भाई, छा जाओ भाई। तो यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ अपना यूट्यूब का लिंक, जो लाइव स्ट्रीम आप देख रहे हैं या आप जो रिकॉर्डिंग देख रहे हैं। तो इसके नीचे ना बिल्कुल ही आपको flask का लिंक मिल जाएगा जो हमारी रेपोजिटरी है, and that will look like this. तो वो कुछ इस तरीके से देखेगी। यहाँ पे पाँचवें के बाद छठा आपके पास, यहाँ पे छठी जो है वो आपके पास ऐप जो है उसका कोड आ जाएगा, ठीक है। सो इस तरीके से आपके पास ये सब कुछ चल रहा होगा। और ये पड़ा है जी कोड, ये यहाँ पे link to GitHub repository of Flask. आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से गिटहब की रेपोजिटरी ओपन हो जाएगी, which will look like this, ठीक है। सो कोड आपको मिल जाएगा, कोड की परेशानी ना लें, पहले बात को समझ लें कि किस तरीके से हमारा पूरा का पूरा ऐप बनेगी।
सो हम क्या करने वाले हैं, पहले अपना होम देखते हैं। होम क्या है, ये बेसिकली हमारा मेन पेज होगा ऐप का, which will look like an H T M L file है, और ये इस तरीके से नज़र आएगा। यानी कि होम के पेज के ऊपर आप प्रेगनेंसीज को लिखेंगे, योर प्रेगनेंसी काउंट, ये औरतों का डेटा है बेसिकली, और ये डेटा कहाँ से है इसके बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन प्रेगनेंसीज का बताएंगे कि योर प्रेगनेंसी काउंट कितना है, ग्लूकोज लेवल कितना है, ब्लड प्रेशर कितना है, स्किन थिकनेस कितनी है, इंसुलिन कितना है, your insulin level, B M I पूछेंगे या काउंट करेंगे, एंड देन डायबिटीज़। यहाँ पे आप डिफरेंट किस्म के जो, अ, फंक्शंस हैं, पेडिग्री फंक्शन वगैरह, उनको देखेंगे, एंड देन आप एज पूछेंगे। एज पूछने के बाद ये पैरामीटर्स की बेस पे आप बता सकेंगे कि आर यू डायबिटिक और नॉट, ठीक है। तो इस तरीके से हमने फ्रंट एंड को डेवलप कर लिया, जिसका कोड एच टी एम एल के अंदर ये पड़ा हुआ है। I will provide you this code, आप इसको डिफरेंट तरीके से कलरफुल बना के भी अपने सामने लेके आ सकते हैं। तो ये फ्रंट एंड है। इसी के अंदर अगर हम शो एच टी एम एल को देखें तो यहाँ पे प्रेगनेंसी वैल्यू आएगी, ब्लड प्रेशर आएगा, ग्लूकोज आएगा, स्किन वगैरह आएगी, and at the end diabetic prediction आएगी कि आप डायबिटिक हैं या नहीं हैं, ठीक है। सो ये जो करली ब्रेसेस हैं ये बेसिकली आपको बता रही हैं कि आप डायबिटिक हैं या नहीं हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आप देख सकें कि किस तरीके से आपको ये नज़र आएगी। तो जब हमारे पास कोई रिजल्ट आ जाएगा प्रेडिक्शन के बटन को पे क्लिक करने के बाद, तो इस तरीके से आप शो करवाएंगे, something like this. For example, ये मैं अपना होम वाली टैब को ओपन करता हूँ, तो यहाँ पे आप ऐड करेंगे, जब सबमिट के बटन पे क्लिक होगा तो उसका फंक्शन फिर ये शो एच टी एम एल की बेस पे चलेगा, यानी कि इनपुट एंड आउटपुट की बेस पे। सो ये हमारे पास दो जो मेन चीज़ें हैं ये बन गई हैं, ठीक है। अब ये इस तरीके से ऐप नज़र आएगी, and then we have to work on the back end now. अब क्योंकि हम डायबिटीज़ के डेटा पे काम कर रहे हैं तो हमें डायबिटीज़ का डेटा चाहिए होगा। वो डेटा कहाँ से मिला है, कैसे मिला, उसके बारे में हम गुफ्तगू करते हैं। डेटा कितना बड़ा है उसके बारे में गुफ्तगू करते हैं। और सबसे बड़ी बात, जितना भी आज तक हमने पढ़ा है छः माह के कोर्स के अंदर, जिसका डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक दिया हुआ है, जिसमें Machine Learning के डिफरेंट एल्गोरिथम है, Deep Learning के डिफरेंट एल्गोरिथम्स हैं। आप मल्टीपल एल्गोरिथम्स को यूज़ करके एक स्पेसिफिक एल्गोरिथम जिसकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है उसको आप फॉरवर्ड करते हैं इनटू ऐप पिकल फाइल। उस पिकल फाइल को आप यूज़ करते हैं इनसाइड ऐप। क्यों? क्योंकि वो एक ट्रेंड मॉडल है Machine Learning का, उसको आप बैक एंड में यूज़ करके फ्रंट एंड के साथ अटैच करने के बाद उस मॉडल की बेस पे प्रेडिक्शन कर रहे होते हैं। उसकी एक्यूरेसी और बाकी चीज़ें उसी पे डिपेंड करेंगी। सो हम अब देखते हैं कि डेटा कहाँ पे है। ये हमारा डेटा है जनाबे वाला, और ये बेसिकली हमारा सी एस वी के अंदर डेटा है। और ज़ाहिर बात है हम बेसिकली, अ, python प्रोग्रामर हैं तो हम डेटा को इस तरीके से नहीं देखते, डेटा यहाँ पे मौजूद है। But now we will see कि हमारे पास मॉडल प्रिपरेशन के अंदर डेटा क्या कहता है और किस तरीके का डेटा है।
तो ये वाली फाइल जो है डेटा प्रिपरेशन एंड मॉडल, इसमें हम मॉडल को ट्रेन करेंगे। ट्रेन करने के बाद ये वाली जो एस वी एम जो हमारा बेस्ट मॉडल है, मैं आपको पहले बता देता हूँ, वो यहाँ पे सेव हो जाएगा। मैं इसको अब थोड़ा सा क्लोज करता हूँ ताकि आपको समझ आए। ये हमारे पास जो डेटा है ये बेसिकली पिम्स पीमा सॉरी पीमा इंडियंस diabetes, diabetes database है। ये बेसिकली नॉट पिम्स, पिम्स असल में पाकिस्तान में है तो इस वजह से मेरे दिमाग में वही आ गया था। तो ये basically Pima Indians diabetes database है जो ऑलरेडी यहाँ पे केगल के ऊपर अपलोड हुआ है। And people have done a lot of work on this data set. कहाँ से आया ये डेटा और किस तरीके से कलेक्ट हुआ है ये डेटा, ये सारी डिटेल इसकी लिखी हुई है। The data set is originally from National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases. The objective of data set is to diagnostically predict whether or not patient has diabetes based on the certain diagnostic measures including in the data set. जारी बात है जो डेटा सेट के अंदर मेजर्स होंगे हम उसकी बेस पे इसको प्रेडिक्ट करेंगे। Several constraints were placed on the selection of these instances from larger databases. ठीक है, जारी बात है बड़े डेटाबेसेस भी मौजूद हैं, लेकिन ये छोटा सा डेटाबेस है, कहाँ पे किस तरीके से आया ये यहाँ पे मौजूद है जनाब। आप basically learning algorithm, machine learning algorithm की बेस पे प्रेडिक्ट कर सकते हैं। देयर आर पीपल जिन्होंने ऑलरेडी आई ट्रिपल ई की कंप्यूटर साइंस सोसाइटी की प्रेस के अंदर computer applications and medical care के अंदर इस machine learning एल्गोरिथम को पब्लिश भी किया है। If you click on here you will see some kind of data set जो अभी यहाँ पे मुझे मौजूद नहीं मिल रहा। तो अगर मैं इसको कॉपी करूँ और यहाँ पे पेस्ट करूँ then probably it will come up like this. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं using the adapt learning algorithm to forecast the onset, onset of diabetes. ठीक है, ये पूरे के पूरी पब्लिकेशन एक आपको मिल जाएगी और यहाँ पे आप इसको रीड आउट कर सकते हैं। लेकिन मैं इतनी डिटेल में नहीं जा रहा, ये आपका काम है जब आप इसको इंस्पायर होकर इस पर काम कर रहे होंगे। ठीक है, सो ये डेटा सेट 70 रिसर्च के लिए यूज़ हो चुका है, 29 एप्लीकेशंस इससे बन चुकी हैं और लर्निंग 183 लोग इससे लर्न कर रहे हैं। ठीक है, वेल डॉक्यूमेंट इतने लोगों ने बोला है और हाउ वुड यू डिस्क्राइब, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे and then you can work on this. What have you use this data set for, हमने एप्लीकेशन के लिए यूज़ किया, हमें लॉग इन करके यहाँ पे क्लिक करना है, मैंने लॉग इन नहीं किया हुआ for now. So this is the data set और ये कितने कॉलम पे मुश्तमिल है, we will see that in Python. मैं python में जाता हूँ, यहाँ पे जाने के बाद जनाबे वाला ये पांडाज, नमपाई, इनको चलाने के बाद यहाँ पे डी एफ डॉट हेड मैंने किया और ये मेरे पास जनाब pregnancies, glucose, blood pressure, skin thickness, insulin, B M I, diabetes, age and outcome. तो हमारे पास वन एंड ज़ीरो यानी कि बाइनरी क्लासिफिकेशन का ये एल्गोरिथम है और ये हमारे सारे के सारे एक्स पैरामीटर्स हैं, यानी कि 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 फीचर्स हैं और एक हमारे पास लेबल है। और यही चीज़ तो हमारे पास टेम्पलेट के अंदर है ना, अगर आप गौर करें जब हमने टेम्पलेट को डिज़ाइन किया हुआ है तो 1 2 3 4 5 6 7 और 8, 8 फीचर्स हैं, उसकी बेस पे एक लेबल आएगा। ठीक है, so this is how the machine learning algorithm works. अब इस machine learning एल्गोरिथम को अगर हम गौर से देखें अ, अगर हम यहाँ पे इसको गौर से देखें तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के यहाँ पे, अ, डेटा सेट मौजूद हैं। अब यहाँ पे अगर आप, अ, replacing all zero values with null values, तो आप ये भी कर सकते हैं कि ज़ीरो वैल्यूज़ जहाँ जहाँ पे इंसुलिन की वैल्यू ज़ीरो आ रही है, ज़ीरो आ रही है, उसको आप नल कह दें। So you can do different kind of techniques. At the end आप डिफरेंट मॉडल्स यहाँ पे यूज़ करेंगे। नल वैल्यूज़ का आप रिप्लेस भी कर सकते हैं by using different kind of variables, zero या one. So it's totally up to you. आप मिसिंग वैल्यूज़ को डील करेंगे, प्री प्रोसेस करेंगे डेटा को, सारा काम जो आपको मैंने सिखाया हुआ है मैं उसमें डिटेल में नहीं जाने वाला। एंड एट द एंड आपके पास क्या होगा, फीचर्स एंड लेबल्स आपके पास फाइनलाइज हो जाएंगे। अब फीचर्स एंड लेबल्स के ऊपर काम करते करते आप डिफरेंट किस्म, किस्म की और चीज़ों को देखेंगे, नल वैल्यूज़ देखेंगे कि कहाँ पे किस कॉलम के अंदर नल वैल्यूज़ हैं, कोई भी नल वैल्यूज़ नहीं है, everything is fine. And then you have to train your models, ठीक है। सो आप स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ करते हैं to scale the data, obviously वही काम है। और यहाँ पे आप डिस्क्राइब करते हैं एक्स और वाई को और उसके अंदर स्टैंडर्ड स्केल को यूज़ कर लेते हैं। And then you have to train test split the data ताकि आपके पास मॉडल की एक्यूरेसी आ जाए। 80-20 का रेशो आप लगा के मॉडल को ट्रेन करते हैं। अब यहाँ पे के नियरेस्ट, अ, क्लासीफायर जो है, बेसिकली बाइनरी क्लासिफिकेशन पे काम कर रहे हैं, तो के नियरेस्ट क्लास, अ, नेबर क्लासीफायर जो है आपके पास ये इस तरीके से चलेगा। एंड देन इसका स्कोर कितना आया जो मेरे पास है 85.66, ठीक है। के नेबर जब हमने 5 रखा था, सो इसका मतलब ये है कि ट्रेन स्कोर इतना हमारे पास आ रहा है and this is the test score which is 87% accurate. So इसका मतलब है 87% या 85% accuracy is, is one of the best I would say. Then हमारे पास है लॉजिस्टिक रिग्रेशन जिसकी एक्यूरेसी 83% आई थी। एंड देन हमारे पास है जनाबे वाला S V M support vector machine जिसकी 88.9 यानी कि 88.9 यानी कि 90, 89 के करीब इसकी एक्यूरेसी है। That's a good thing. And then we have some other models as well जिसकी एक्यूरेसी हमारे पास तकरीबन तकरीबन 89 के करीब आती है। फिर हमने रैंडम फॉरेस्ट को चेक किया तो रैंडम फॉरेस्ट हमें बता रहा है 85, और हमारे पास टेंसरफ्लो को यूज़ करके डीप लर्निंग न्यूरल नेटवर्क जो हमारा सीक्वेंशियल न्यूरल नेटवर्क है उसको जब यूज़ किया गया 1000 ईपॉक्स के साथ, तो हमारे पास जो मैक्सिमम एक्यूरेसी आई दैट इज़ अराउंड, क्योंकि 1000 ईपॉक्स चले हैं तो ये बहुत नीचे तक जाएगा, तो हमारे पास यहाँ पे देख सकते हैं 91% जो है एक्यूरेसी ट्रेनिंग में थी, लेकिन ऑब्वियसली जो टेस्ट एक्यूरेसी है वो 86% है। सो, हमें पता है कि हमने टेस्टिंग एक्यूरेसी के ऊपर बिलीव करना होता है, इसी वजह से अभी तक जो अच्छा काम किया है वो है सपोर्ट वेक्टर मशीन का एल्गोरिथम। इसी वजह से हम उसी एल्गोरिथम को पिकल फाइल के अंदर स्टोर ऑलरेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एस वी एम मॉडल जिसकी एक्यूरेसी सबसे ज़्यादा है उसको स्टोर कर लिया इनटू अ मॉडल, और यहाँ पे ये मॉडल हमने स्टोर किया है एस वी एम मॉडल के तौर पे। सो बेसिकली क्या हुआ है, हमने यहाँ पे एस वी एम मॉडल जो है पिकल की फाइल के अंदर सेव कर लिया। दैट मीन्स हमारा जो मॉडल है वो ऑलरेडी यहाँ पे ट्रेन होके सेव हो गया। मैं दोबारा से इसको रन करने की कोशिश नहीं कर रहा because it will take a lot of time, ठीक है। फिर हमारे पास देर आर सम अदर, uh, नोटबुक्स जिसमें बताया गया है कि किस तरीके से आप डेटा को डाउनलोड करके और किस तरीके से जीरो, जीरोस को रिप्लेस कर सकते हैं, जीरो कितने हैं किस जगह पे, और नल वैल्यूज़ को आप किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं, and so on and so forth. काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इसके अंदर हैं, you can explore this one as well.
And then if you go to the Pima visualization, you can see a lot of plots के किस वेरिएबल का किसके साथ कौन सा लिंक है। So this is somehow a kind of I would say, uh, machine learning algorithm से पहले जो आप डेटा प्री प्रोसेसिंग करते हैं या आप चेक करते हैं कि कितने लोग हमारे पास डायबिटिक हैं कितने नहीं हैं, इम्बैलेंस है आपके पास शीट या इम्बैलेंस नहीं है, and so on and so forth. तो ये प्री प्रोसेसिंग और सारी नोटबुक्स जो आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, and this is how you can actually look into it. अब जैसे आप इस पर काम कर रहे होते हैं, और, uh, let me show you one thing, यहाँ पे इस पूरी की पूरी जो नोटबुक पे काम हुआ है, जो मैं आपको यहाँ पे ऐप जो दिखा रहा हूँ, that is inspired by this guy called Puneet Gajwal. ये इन्होंने इस पे काम किया था। I have modified a little bit more, और ये पुनीत गजवाल की जो एंड टू एंड एम एल का प्रोजेक्ट है, ये इसी के अंदर से मैंने तीन नोटबुक्स जो हैं उनको लेके डिफरेंट किस्म के मॉडल प्रिपेयर करने की कोशिश की है, ठीक है। So the credit goes to Puneet, uh, Gajwal as well, just to show के क्रेडिट हमें देना चाहिए। ओके जी, देन हम चलते हैं मेन पाई की ऐप में। ऑब्वियसली अब मेन पाई में सारा काम होना है बैक एंड का। हमने क्या किया, यहाँ पे रेंडर्ड टेम्पलेट्स वाली चीज़ मंगवा ली है, पिकल को इंपोर्ट कर लिया क्योंकि हमने मॉडल को इंपोर्ट करना है इसमें, देन पांडास भी ले हैं, नम पाई भी ले हैं, देन हमने स्टैंडर्ड स्केलर एंड पाइपलाइन को भी ले लिया because we want to scale the input data as well जो हमारे पास आएगा। क्यों? क्योंकि हमने मॉडल को ट्रेन स्केलर पे डेटा पे किया था। अब हमारे पास जनाब जो टेम्पलेट फोल्डर के अंदर हमने जो ऐप बनाई है, टेम्पलेट फोल्डर से वहाँ से टेम्पलेट्स उठाएँगे और यहाँ से ये मॉडल उठा लिया, एस वी एम का मॉडल, ठीक है, जो हमने सेव किया हुआ था। मशीन लर्निंग मॉडल भी आ गया और ऐप को हमने स्टार्ट भी कर लिया। अब जो ऐप का रो-, राउट है बेसिकली, ये जो हम डेकोरेटर यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, that is actually helping us to go on front end on home. Home का बटन आपको पता है कि होम एच टी एम एल जो हमारे पास यहाँ पे मौजूद है, बेसिकली इसके ऊपर हमारी ऐप राउट होगी, यानी कि डेटा इनपुट यहाँ से आएगी, ठीक है। और अगर आप गौर करें इस पूरे कोड के अंदर, आपको समझ आएगी कि यहाँ पे जो हम इनपुट ले रहे हैं डिफरेंट कलर के बॉक्सेस बना के, that can actually be processed. For example यहाँ पे अगर आप गौर करें इनपुट टाइप, ये input basically H T M L के अंदर जब आप इनपुट लिखते हैं, then you can have a text, text, text and different kind of things as a place holder, और उस प्लेस होल्डर की बेस पे आप डेटा को, आ, लेके आते हैं अपने पास। So I am not gonna going into the details of H T M L, क्योंकि उसका तरीक़ेकार आज के लेक्चर के एंड पे मैं बताने वाला हूँ कि आप एच टी एम एल कैसे सीख सकते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पे हमने होम एच टी एम एल के अंदर इसको राउट कर दिया। अब जो भी वहाँ से डेटा आएगा हम उस डेटा को यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर लगाएंगे, ठीक है, एक्स को, एंड देन हम पाइपलाइन के थ्रू उसको गुजारेंगे, ठीक है। पाइपलाइन को हमने डिफाइन कर लिया जिसमें स्केलर भी है, स्टैंडर्ड स्केलर भी है एंड एस वी एम मॉडल भी है, ठीक है। ये जो मॉडल है उसके थ्रू उसमें से गुजारा जाएगा पाइपलाइन के through, and at the end data जो है वो फीचर्स को ट्रांसफॉर्म कर देगा। फिर हमारे पास क्या होगा, हम ऐप डॉट राउट और उसको करेंगे सेंड के अंदर राउट, ठीक है। मेथड्स हमारा पोस्ट होगा, यानी कि जो डेटा हमने ले लिया उसको फर्दर हम रिक्वेस्ट के फॉर्म के साथ फाइनल फीचर्स बना के आगे पोस्ट के अंदर लेके जा रहे हैं। कैसे? ये हमारे फाइनल फीचर्स हैं, उनको हमने ट्रांसफॉर्म कर लिया using the function called standard scaler जो हमने पीछे यूज भी किया था, and then we predict based on those feature. और वो प्रेडिक्शन कैसे होगी, मॉडल की बेस पे जो हमने मॉडल पहले लिया हुआ है। सो फीचर्स ट्रांसफॉर्म करने के बाद हम मॉडल लेंगे। ट्रांसफॉर्म में क्या कर रहे हैं हम, स्टैंडर्ड स्केलर को यूज कर रहे हैं क्योंकि हमें डेटा स्केल्ड में चाहिए। अगर प्रेडिक्शन जीरो के बराबर आती है, क्योंकि ये बाइनरी क्लासिफिकेशन है, तो यू आर नॉन डायबिटिक वहां पे आ जाएगा, else you will say you are diabetic, ठीक है। दो ही कंडीशन है, यू आर नॉन डायबिटिक या डायबिटिक है, हम ये नहीं बताएंगे डायबिटिक, अ, कितना है, ठीक है। और ये हमारे पास बेसिकली रिक्वेस्ट फॉर्म के अंदर pregnancies, glucose, blood pressure, insulin, B M I index, diabetes, pedigree function, age and हमारे पास एट द एंड ये सारा कुछ होगा शो एच टी एम एल के अंदर। यानी कि जितनी भी वैल्यू आई है ना वो सारी की सारी भी आपके पास शो होगी। अब शो एच टी एम एल क्या दिखा रहा है, अगर आप शो एच टी एम एल पे जाएं, इसको ओपन करें, हेयर यू कैन सी कि यहाँ पे जो आप लिखेंगे उसके सामने उसकी वैल्यू आएगी। एक पर्सन को आप बाकायदा रिकन्फर्म करके ऐप के थ्रू बताएंगे कि इसका प्रेगनेंसी वैल्यू इतनी थी, ब्लड प्रेशर इतना था, फलां चीज़ इतनी, फलां चीज़ इतनी, एट द एंड डायबिटिक है या नहीं है, तो वो इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा। Okay, so now I am gonna show you main, और यहाँ पे हम इसको राउट कर देंगे। बिलीव मी, ये मैक्सिमम साठ लाइनों के अंदर एक ऐप बन जाएगी which you can deploy on a server. वो कैसे डिप्लॉय करेंगे, आपके पास हिरोकू का सर्वर की ऑप्शन है, ए डब्ल्यू एस की है, होस्टिंगर पे भी आप डिफरेंट किस्म के के, के वी एम सर्वर्स वगैरह लेके वहाँ पे ऐप्स को स्टोर कर सकते हैं। But we are going to run this app now. अगर हमारे पास ये यहाँ पे रन करती है, इसका मतलब है कि हमारे पास कहीं पे भी रन करेगी। सो, मैं यहाँ से अपना टर्मिनल से आपको बुलाता हूँ, टर्मिनल से आपको बोलता हूँ कि सी डी करो और पाँच नंबर नहीं छः नंबर फोल्डर में चले जाओ। यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको नज़र आए। अब छः नंबर फोल्डर के अंदर हम मौजूद हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ python स्पेस मेन डॉट पाई। जैसे मैंने इसको रन किया, अगर कोई एरर होगी इस ऐप के अंदर तो ये ऐप रन नहीं करेगी। अगर एरर नहीं होगी it will show me something like this. और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास कुछ लिमिटेशंस इसकी शो हो रही हैं, बट वी विल सी कि हमारे पास किस तरीके से ऐप नज़र आती है। तो ये हमारे पास एक ऐप है जनाबे वाला। यहाँ पे आप प्रेगनेंसी काउंट लिखते हैं, फॉर एग्जांपल किसी पेशेंट के दो प्रेगनेंसी काउंट हैं ऑलरेडी और ग्लूकोज लेवल कितना है, हम वो वाला डेटा देते हैं जो हमारे पास ओरिजिनल के करीब करीब हो। तो मैं यहाँ से यहाँ से ग्लूकोज लेवल 85 कर देते हैं, तो मैं यहाँ पे इसको ग्लूकोज लेवल 85 कर देता हूँ। ब्लड प्रेशर हम कर देते हैं जनाब 66, स्किन थिकनेस हम कर देते हैं 35, इंसुलिन लेवल्स हम कर देते हैं 0, बीएमआई इंडेक्स हम कर देते हैं 33.6, डायबिटीज़ प्रेडिक्टरी फंक्शन जो है उसको हम कर देते हैं 0.627 और एज हम कर देते हैं जस्ट इमेजिन 45। आपको क्या लगता है कि इस पूरे फी-, इन पूरे फीचर्स की बेस पे क्या कोई पेशेंट डायबिटिक हो सकता है या नहीं हो सकता? लेट्स सी, मैं इसको सबमिट करता हूँ। अब यहाँ पे डायबिटीज़ प्रेडिक्शन आपके पास क्या आ रही है, प्रेगनेंसी वैल्यू 2 है, फलां फलां चीज़, ये सारे उनके लेवल्स हैं, और ये रहा जी यू आर डायबिटिक। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि इंसुलिन लेवल 0 है, समझ आई, और बाकी चीज़ें भी उसके अंदर ऐड हो रही हैं, लेकिन इंसुलिन लेवल का बड़ा रोल है। So now you can see कि आपके पास डायबिटिक पेशेंट जो है वो डायबिटिक है। अगर मैं इंसुलिन लेवल को डिफरेंट वे में लिखूं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे इंसुलिन लेवल हमारे पास है 94, तो मैं अगर 94 ऐड करूं इस ऐप के अंदर 94, हम दोबारा से सबमिट करवाएं, यू आर स्टिल डायबिटिक। क्यों? क्योंकि देयर आर अदर पैरामीटर्स जो ब्लड शुगर और बाकी चीज़ों, सॉरी ब्लड प्रेशर और थिकनेस वगैरह की बेस पे चल रहे हैं। ग्लूकोज लेवल 85 है, इसको कम करके देखते हैं। सो ग्लूकोज लेवल अगर 85 से कम हो जाए, मैं यहाँ पे 40 कर देता हूँ, submit, you are diabetic. So this is how you can actually check कि कोई बंदा डायबिटिक है या नहीं है, और ये 89% एक्यूरेटली आपको रिजल्ट देगा, यानी कि 89% इसकी एक्यूरेसी है हमारे मॉडल की टेस्टिंग डेटा पे। इसका मतलब ये हुआ कि आप इस तरीके से ऐप्स बना सकते हैं और ऐप बना के इनको डिप्लॉय भी कर सकते हैं। अब जो काम मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, जो मैंने अभी काम किया, ये कोड पूरे का पूरा यहाँ पे बनाया, ठीक है, और ये पूरे की पूरी ऐप को हमने रन भी किया, and then I will stop this by pressing control C. अब यहीं पे अगर मैं पिप इंस्टॉल बल्कि पिप फ्रीज इसको फॉरवर्ड स्लैश लगा के रिक्वायरमेंट्स डॉट टी एक्स टी को लिखूंगा, तो जितने भी पैकेजेस इस ऐप के अंदर यूज हो रहे हैं उनकी एक requirements dot T X T file बन जाएगी, which we need in order to make this app. और आप देख सकते हैं कि ये सारे के सारे पैकेजेस इसके अंदर आ चुके हैं। बट ऑब्वियसली ये बहुत बेस्ट तरीका नहीं है किसी भी एक चीज़ को चलाने का, ये पूरे एनवायरनमेंट के अंदर ऐप्स हैं। सो इसका मतलब है कि this method of making requirement file is not good. अब मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ जो मैंने पहले भी बताया था, पिप इंस्टॉल पिप रेक्स, इसको आप रन करते हैं और ये वाली जो एक लाइब्रेरी है पिप रेक्स के नाम से, ये ऑटोमेटिकली ये रिक्वायरमेंट की फाइल बनाती है विच इज़ मोर एक्यूरेट, क्योंकि ज़ाहिर बात है आपने सारे एनवायरनमेंट वाले पैकेज नहीं लेके आने होते, जो आप यूज़ कर रहे हैं आप उन्हीं को बस लेके आएंगे। सो मैं इसको रन करता हूँ यहाँ पे, जितने पैरामीटर्स इसके अंदर लिखे हुए हैं आप डेटा को जाके गौर से पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगी। मेरी तरफ से आप और पैरामीटर्स वाला डेटा भी उठा लें, देन यू विल अंडरस्टैंड कि कौन सा ब्लड शुगर लेवल है, क्या नहीं है, what ever the parameters are. हम काम कर रहे हैं कोडिंग के ऊपर इस वक्त के ऐप्स को किस तरीके से बनाना है, but if you are, uh, really interested in making these kind of apps तो आप लोगों का डेटा ले सकते हैं, हॉस्पिटल्स में जाके डेटा ले सकते हैं और डायबिटिक प्रेडिक्शन ऐप को आप बना के सॉफ्टवेयर भी इसका डेवलप कर सकते हैं पीसी के लिए और आप इस ऐप को डिप्लॉय भी कर सकते हैं। एंड, uh, माई प्लान वाज कि आपको इसका सॉफ्टवेयर भी डेवलप करके बताया जाए, but on the other side it will take some time. क्यों? क्योंकि अभी आपकी अंडरस्टैंडिंग flask वेब ऐप की चल रही है, पहले ऐप को बनाना सीख लें and then we will see कि सॉफ्टवेयर कैसे डेवलप होते हैं। ये ऐप यहाँ पे हमारी क्लियर हो चुकी है। अब इस ऐप को आप यूज़ कर सकते हैं एज एन ऐप, लेकिन उससे पहले जो मैंने requirement dot T X T की फाइल की बात की थी, मैं यहाँ पे वो शो करवा देता हूँ। आप यहाँ पे अब इस जगह पे दोबारा से लिखेंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अ, पिप रेक्स। जैसे मैंने पिप रेक्स लिखा तो ये यहाँ पे जुपिटर नोटबुक्स और बाकी चीज़ों को देखेगी और ये हमें रिक्वायरमेंट्स की फाइल बना के दे देगी यहाँ पे, ठीक है। ये वाली लाइब्रेरी जो है, it will take some time but at the end it will show you कि कौन-कौन सी लाइब्रेरीज इस एनवायरनमेंट के लिए यूज़ हो रही हैं, ठीक है। सो मीन वाइल ये चल रही है। आपसे मेरी रिक्वेस्ट एक है कि जैसे आपके पास इस तरीके के सारे के सारे फोल्डर बन जाया करे तो ये पूरी ऐप एक फोल्डर के अंदर समाई होती है। So based on that app you have to actually upload these kind of apps on different cloud system, जिसके अंदर हिरोकू है जिसका मैंने पहले बताया, अमेजॉन वेब सर्विसेज के क्लाउड सिस्टम के ऊपर, ई सी टू इंस्टेंसेस के ऊपर आप अपनी ऐप्स को डिप्लॉय कर सकते हैं। There are many other, uh, many other resources as well, अ, जिसमें होस्टिंग सर्विसेज एज वेल, होस्टिंगर की भी है जिसमें क्लाउड कंप्यूटर्स अगर आप ले लें एज अ होस्टिंग सर्वर तो वहाँ पे भी आप ऐप को डिप्लॉय कर सकते हैं। इंशाल्लाह आने वाले लेक्चर के अंदर मैं कोशिश करूँगा अमेजॉन वेब सर्विसेज पे आपको एक ऐप डिप्लॉय करके उसका लिंक चला के दिखाया जाए। यहाँ तक के लिए इतना ही। रिक्वायरमेंट्स की फाइल हमारी बन चुकी है, यहाँ पे चेक करें क्लिक करने के बाद तो ये हम आपकी रिक्वायरमेंट्स की फाइल है विच इज़ नीडेड, ठीक है, नॉट मोर देन दिस। आपको सिर्फ यही, um, जो है वो चाहिए libraries to deploy your app. So this is how you can create an app. अपना ख्याल रखें। अगर त-, अभी तक आपने समझ गया ना, लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, और प्लीज़ इस, अ, लेक्चर को गौर से दोबारा से देखें। कोड मैं अभी आपको पुश करके दे रहा हूँ गिटहब के ऊपर, आपको ये कोड मिल जाएगा। That will help you a lot to develop your own portfolio. इसके अंदर आप और भी पैरामीटर्स ऐड करें, किसी और ऐप को भी बनाना स्टार्ट करें और डिफरेंट किस्म के डेटा के ऊपर प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दें, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, टेक केयर, अल्लाह निगहबान। अस्सलाम वालेकुम।